अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, तो कैसे हैं आप सब। आज आप लोगों के लिए dahi barey की रेसिपी लेकर आई हूँ। Dahi barey तो बहुत किस्म के बनाए जाते हैं, लेकिन जो मैं आप लोगों को बनाना सिखा रही हूँ इसे कहते हैं hyderabadi dahi barey। तो बगैर टाइम वेस्ट किए इसे बनाते हैं। यहाँ सबसे पहले मैंने चटनी के लिए कुछ सामान लिया है। सात से आठ यहाँ पर मैंने हरी मिर्च ली है मोटी वाली, तीन जवे लहसुन के, एक कप हरा धनिया, हाफ कप पुदीना। इन तमाम चीज़ों को अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे और इसकी चटनी बना लेंगे। चटनी बनाने से पहले वन टीस्पून नमक ऐड कर देंगे। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग कर लीजिएगा। और टू टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे पानी। तो चटनी हमारी बिल्कुल रेडी है। मैं आप लोगों को चेक करवा देती हूँ इसे। अब हम इसे साइड पर करते हैं और dahi barey बना लेते हैं। यहाँ मैंने दो कप बेसन लिया है जिसे अच्छे से छान लिया है। इसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे, ज़्यादा कुछ हमें इसमें बिल्कुल भी ऐड नहीं करना। हाफ़ टेबल स्पून इसमें ज़ीरा ऐड कर देंगे, half teaspoon baking powder add कर देंगे। इससे बहुत ही सॉफ्ट पकौड़े बनकर तैयार होते हैं। और एक चुटकी अजवाइन, हाफ़ टी स्पून इसमें नमक ऐड कर देंगे, क्योंकि हम इसमें टू टेबल स्पून चटनी ऐड करेंगे तो यहाँ पे हम नमक का कम ही इस्तेमाल करेंगे। यहाँ मैंने टू टेबल स्पून भरकर चटनी ली है, इससे बहुत ही टेस्टी फुल्की बनकर तैयार होती है। तो इसे ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हम नॉर्मल पानी ले रहे हैं इसे बनाने के लिए, ना तो गर्म है ना ही ठंडा, तो नॉर्मल पानी से इसे बना रहे हैं हम। बैटर हमारा बिल्कुल तैयार है, आप लोग देख सकते हैं। इस तरह की थिकनेस रखिएगा, ना ही ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। तो मैं आपको इसे चेक भी करवा देती हूँ। दस से पंद्रह मिनट के लिए हम इसे साइड पर रख देंगे जब तक हम अपना ऑयल गरम कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे कढ़ाई में तेल को अच्छे से गरम कर लिया है। लो मीडियम फ्लेम पर हमने इसे फ्राई करना है। स्पून की मदद से हम ऐड करते जाएंगे बेसन को। तो यहाँ मैं आप लोगों को बताती चलूँ, ये रेसिपी ऐसी है कि आप इसे रोटी के साथ भी खा सकते हैं और चम्मच के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। जैसे कि Ramzan है, Ramzan में तो ये आइडियल रेसिपी है, तो आप लोगों ने इसे ज़रूर ट्राई करना है। एक बैच फ्राई होने में तकरीबन पाँच से छः मिनट लगे थे, तो पाँच से छः मिनट में ये फ्राई हो जाते हैं। बस इस बात का ध्यान रखा करें कि ऑयल हमारा गर्म ही होना चाहिए। जैसे ही इसका कलर गोल्डन ब्राउन होने लगे तो आप इसे पलट लिया करें। इससे ये होता है कि पकौड़े बिल्कुल भी नहीं जलते। तो यहाँ पर मैं इसे निकाल लूँगी क्योंकि ये फ्राई हो गए हैं। तो इसी तरह मैं तमाम फुल्कियों को फ्राई कर लूँगी। फुल्कियाँ हमारी फ्राई हो गई हैं, तो यहाँ पे मैं बाउल में पानी ले लूँगी जिसमें तमाम फुल्कियों को ऐड कर दूँगी और इसे फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स के लिए रख दूँगी किसी चीज़ से ढककर। तो यहाँ मैं टावल से ढक कर रख दूँगी। इससे ये होता है कि हमारी फुल्कियाँ बहुत ही सॉफ्ट हो जाती है। तो यहाँ पे हम dahi barey बना रहे हैं, तो इसके लिए हमें फुल्कियाँ नरम ही चाहिए होंगी। तो यहाँ पे मैं दस से पंद्रह मिनट के लिए रख दूँगी। पंद्रह मिनट हो गए हैं फुल्कियों को भीगे हुए। तो यहाँ पर मैं इस तरह प्रेस करते हुए पानी जो एक्स्ट्रा है फुल्कियों में से निकालती जाऊँगी और इसे एक प्लेट में रखती जाऊँगी। तो तमाम फुल्कियों को मैं इसी तरह कर लूँगी। यहाँ मैंने पैन में आधा किलो दही लिए जिसे अच्छे से फेंट लिया है। अब इसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे तो मैं आपको दिखाती चलूँ। अभी मैंने इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं किया, ज़रूरत पड़ी तो फिर मैं ऐड करूँगी। तो यहाँ पे मैंने फोर टेबल स्पून के बराबर चटनी ली है, इसे ऐड कर देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। अगर ज़रूरत महसूस हुई तो चटनी हमने अच्छी खासी बनाई है तो हम इसमें और भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे फोर टेबल स्पून ऐड करी है आधा किलो दही में। तो यहाँ पर मैं हाफ़ कप पानी लूँगी और इसमें ऐड कर दूँगी। ज़्यादा पानी बिल्कुल भी नहीं हमें ऐड करना। तो यहाँ पर देख सकते हैं व्यूवर्स, इस तरह की थिकनेस है, अभी भी गाढ़ी है दही, इसमें हमने कुछ भी ऐड नहीं करना। आप चेक कर लीजिएगा, अगर आपको ज़रूरत महसूस हुई नमक की तो आप ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मुझे ज़रूरत नहीं महसूस हुई तो मैंने यहाँ पर ऐड नहीं किया नमक। तो यहाँ पर एक एक करके फुल्कियाँ ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने तमाम फुल्कियों को ऐड कर दिया। अब इसका हम तड़का बना लेते हैं। तड़का बनाने के लिए हमने फ्राई पैन में एक चौथाई कप तेल लिया है, इसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून ज़ीरा। यहाँ सफ़ेद ज़ीरा लिया है तड़के के लिए। और यहीं पर हमने चार से पाँच जवे लिए हैं लहसुन के, जिसे मैंने कट कर लिया है, इसे भी ऐड कर लेंगे और इसे हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इस स्टेज पे हम ऐड कर देंगे सात से आठ साबुत लाल मिर्च और इसे भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा हमें फ्राई नहीं करना, बस हल्का सा फ्राई करना है। तड़का हमारा बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे फुल्कियों में ऐड कर देंगे। तो कैसी लगी आप लोगों को मेरी ये रेसिपी? अगर अच्छी लगी है तो इसे ज़रूर ट्राई करें और hyderabadi dahi barey को एंजॉय करें। ये dahi baray आप रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही मज़ेदार लगते हैं रोटी के साथ भी। तो आपने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है और मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। अगर आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक भी कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। मैं मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।